नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर से।
रात को सोते समय भगवान से केवल ग्यारह बार ऐसा बोलें और रात को ही चमत्कार देखें। जब हम रात में सोते हैं तो हमारे बाह्य शरीर सोता है, लेकिन हमारे आंतरिक शरीर, जिसे हम चेतन शरीर बोलते हैं और चेतनवान बोलते हैं, सूक्ष्म शरीर ये जागृत अवस्था में होते हैं। तो रात को सोते समय भगवान से आपको कौन से ग्यारह बार शब्द बोलने हैं, जिससे आपके जीवन में आपको रात में ही चमत्कार होगा। इस वीडियो में मैं आप लोगों को सारी जानकारी विस्तार से बताऊंगा। इससे पहले बताना चाहूँगा, मनुष्य के दो शरीर होते हैं, एक बाह्य शरीर। बाह्य शरीर से हम क्या-क्या करते हैं? बाह्य शरीर से हम आनंद की अनुभूति करते हैं, जैसे बाह्य शरीर में कहीं ये मृत हुआ है या कुछ देखा, उसे देखते ही बाह्य शरीर से हम अपने आसपास की चीज़ें देखते हैं। लेकिन जो हमारे आंतरिक शरीर हैं, हमारे चेतन मन है, ये परमात्मा से जुड़े हुए होते हैं। इसलिए अब चेतन शरीर से जो भी कार्य करे, जिस भी चीज़ की प्रार्थना करे, वह प्रार्थना हंड्रेड परसेंट सफल होता है। आप में से अधिकतर लोग कमेंट करके पूछते हैं, गुरुजी सोने से पूर्व हमें क्या-क्या करना चाहिए जिससे हमें अच्छी गहरी नींद आए और भूत प्रेत बाधा से बचने का कोई उपाय बता दें। आप में से अधिकतर लोग भूत प्रेत बाधा से भी ग्रसित रहते हैं, तो आज की वीडियो को मिस मत करना। वीडियो को अपने फ़ायदे के लिए पूरा ज़रूर देखना, हो सके तो इसे अपने दोस्तों को भी शेयर भी अवश्य कर देना, क्योंकि हम अच्छी अच्छी जानकारी आप लोगों को प्रदान करते हैं। हमारे चैनल का मकसद है आप लोगों को एक बेहतर से बेहतर जानकारी प्रदान करना, इसलिए आप हमारे चैनल का सपोर्ट ज़रूर करिए, वीडियो को शेयर ज़रूर कर दीजिएगा ताकि सभी लोगों को जानकारी प्राप्त हो। दोस्तों, एक बार इसे शेयर करने से और एक लाइक करने से आपको पुण्य की प्राप्ति होगी और माता लक्ष्मी कृपा भी बरसेगी। आप में से अधिकतर लोग हमसे पूछते हैं कि कमेंट करके कि पति पत्नी को रात में कैसे सोना चाहिए। तो वास्तु विज्ञान में कहा है कि दाम्पत्य जीवन में आपसी प्रेम और तालमेल के लिए पति पत्नी ये दोनों को ध्यान से देखना। पत्नी को पति की बाईं ओर सोना चाहिए और पति को दाईं ओर सोना चाहिए, होना चाहिए। इसके पीछे क्या कारण है कि पत्नी को पति का बायां अंग माना गया है, जबकि पति को पत्नी का दायां हिस्सा माना गया है। इसे पारिवारिक जीवन में संतुलन बनाए रह, रहता है। आइए इस वीडियो में जानते हैं किस दिशा की ओर, किस दिशा की ओर करके सोना चाहिए ताकि अच्छी गहरी नींद आए और जीवन में चल रही परेशानी दूर हो जाए। धर्मशास्त्र कहते हैं कि वास्तु विज्ञान कहते हैं कि मनुष्य को हमेशा उत्तर की तरफ मुख करके सिर करके सोना चाहिए। जो लोग जैसे कि विद्यार्थी हैं, जल्दी से कोई भी यानी कि चीज़ें उन्हें याद नहीं होती है, कोई भी प्रश्न है याद नहीं करते, तो उत्तर को सोते हैं तो याद करते हैं। जैसे कि बहुत से लोग भूल जाते हैं, विद्यार्थी हैं जो स्टूडेंट है, तो ऐसे में विद्यार्थियों को यानी कि फिर से जो नौकरी प्राप्त करना चाहते हैं, प्रमोशन प्राप्त करना चाहते हैं, ऐसे व्यक्ति को उत्तर की तरफ मुख करके सोना चाहिए। जो लोग पूर्व की तरफ मुख करके सोते हैं, ऐसे व्यक्ति को जीवन में पूर्व समय में किए गए जैसे कि पुण्य पाप पूर्व समय में किए गए जितने भी घटना है याद आते हैं। पूर्व की तरफ मुख करके सोने से पश्चिम की तरफ मुख करके सोने से क्या होता है? देवता की कृपा प्राप्त होती है पश्चिम की तरफ सोने से। सोने से पहले किस मंत्र को जपने से जल्दी नींद आती है? आप में से अधिकतर लोग कमेंट करके पूछते हैं। तो हमारे धर्मशास्त्र में ऐसा बताया गया है कि जो व्यक्ति गायत्री मंत्र का जाप करके सोने से पूर्व पांच बार गायत्री मंत्र का जाप करके सोते हैं तो जल्दी गहरी नींद आती है। लेकिन गायत्री मंत्र जाप करने का एक नियम है, गायत्री मंत्र को कभी भी बोल करके नहीं यानी सोना चाहिए। गायत्री मंत्र को कभी भी मुख से नहीं बोलना चाहिए, बल्कि मन से ही चिंतन करना चाहिए। इसे वेद मंत्र कहा गया है। इसे अगर आप मन में जप करके सोते हैं तो गहरी नींद आती है। भूत प्रेत से भी हमारे बचाव होते हैं, भूत प्रेत बाधा छू नहीं पाते, क्योंकि गायत्री मंत्र जपते ही हमारे शरीर में ऊर्जा आ जाती है। तो आप में से अधिकतर लोग पूछते हैं कि कितने बजे सोते हैं जिससे कि हमारे जीवन में अच्छी से अच्छी गुजरे, जीवन में अध्यात्म उन्नत हो। धर्म धर्मशास्त्र कहे गए हैं कि ग्यारह बजे से पूर्व व्यक्ति को सो जाना चाहिए। वैसे तो नौ बजे से पहले यानी नौ बजे के आसपास सो जाना चाहिए, लेकिन अगर आपको टाइम नहीं मिल पाते तो ग्यारह बजे से पूर्व आप ज़रूर सो जाइए। और सुबह सूर्य उदय से पहले उठना चाहिए। ऐसे व्यक्ति इतिहास रचते हैं, कामयाबी प्राप्त होते हैं, माता लक्ष्मी कृपा प्राप्त होती है। यानी कि पाँच बजे से पूर्व आपको उठ जाना चाहिए। सोने से पहले किसका ध्यान करना चाहिए? अगर आपको कोई आपके इष्ट देव हैं, जैसे कि श्री राम जी हैं, भगवान श्री कृष्ण जी को मानते हैं, हनुमान जी को मानते हैं, माता रानी को मानते हैं या फिर भोलेनाथ को मानते हैं, ध्यान से सुनिए। आप अपने इष्ट देव को ध्यान से स्मरण करिए, फिर देखें कैसे चमत्कार होता है। रात को ही चमत्कार देखेंगे। रात को सोते समय जब आप सो जाएं तो आपको ग्यारह बार ओम नमो भगवते वासुदेवाय इस मंत्र का जाप करना है, या फिर जय श्री कृष्ण, जय श्री कृष्ण मंत्र से बड़ा कोई मंत्र नहीं है। भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि अगर जो कोई भी व्यक्ति जय श्री कृष्ण रात सोने से पहले जप करता है, उसकी सारी मनोकामना पूर्ण हो जाती है। और रात को ही चमत्कार खुद आप देखेंगे। यानी आप रात सोते समय ही आप जप लें सोने से पूर्व, और आप अगले दिन सोने से पहले ही चमत्कार देखेंगे, कामयाबी कदम चूमेगी, लाभ बनेंगे। या फिर आप चाहें तो अगर आप भगवान शंकर जी को मानते हैं तो इष्ट देव, तो आप ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करें, ग्यारह बार, एक सौ आठ बार जाप करें। रात को सोने से पहले आप जाप जरूर करें, यानी कि माता लक्ष्मी जी के जाप करें, ओम महालक्ष्मी देवो नमो नमः। या फिर आप चाहें तो आप जाप कर सकते हैं, महामृत्युंजय मंत्र का जाप कर सकते हैं, या फिर आप चाहें तो माता लक्ष्मी का स्मरण करें और साथ ही साथ आप स्मरण करें, गायत्री मंत्र का जाप करें, तुलसी जी का स्मरण करें, या फिर आप जाप करें नमस्तुभ्यम नमस्तुभ्यम सुरसुरे हरिप्रिय नमस्तुभ्यम नमस्तुभ्यम दयानिधे, या फिर आप गणेश भगवान के मंत्र का जाप करें।
सुमुख कपिल लंबोदर विनायक धूम्रकेतु बाहल चंद गजानन एक दंत गज कर्ण विकट विघ्न विनाशक गणाध्यक्ष। सोने से पूर्व आपको ऐसा बोलना है। रात को ही चमत्कार देखेंगे तो यानी कहने का मतलब है कि आप इनमें से कोई भी एक मंत्र का जाप करें, खास करके मंत्रों का राजा जय श्री कृष्ण, जय श्री कृष्ण मुरली मनोहर का मंत्र है। इसे आप रात को सोने से पहले जरूर केवल आपको 108 बार या फिर कम से कम 11 बार ऐसा बोलें। श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारी, हे नाथ नारायण वासुदेवम, राधे कृष्णा कृष्णा कृष्णा। इस प्रकार से ग्यारह बार ऐसा बोले, आप खुद ही चमत्कार देखेंगे। तो मेरे प्रिय दर्शकों, आपको सिर्फ भगवान श्री कृष्ण जी के जय श्री कृष्ण मंत्र का जाप करना है। इस मंत्र का जाप करें, खुद ही आपको चमत्कार मिलेगा। तो दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आए तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। जय श्री कृष्ण, जय माँ लक्ष्मी।